Hello friends, Vyakhya Edu में आपका स्वागत है। आ, इस वीडियो में हम बात करेंगे syllabus के बारे में और books के बारे में, जो कि 10th क्लास के syllabus एंड books के बारे में। तो हमें पता है कि 10th क्लास जो होती है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है, क्योंकि इसी में बोर्ड के एग्ज़ाम्स भी होते हैं। तो मैं जो बताने जा रहा हूँ इसमें हम books ऑफ 10th क्लास के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो हम देखेंगे जो इंग्लिश मीडियम की books होती हैं, ठीक है। तो जो इंग्लिश मीडियम में जो आएंगी books 10th क्लास में, वो आएंगी मैथमेटिक्स, साइंस, हिस्ट्री जिसका नाम है Indian and contemporary world second, fourth है जियोग्राफी जिसका नाम जो है वो है कंटेम्प्रेरी इंडिया, उसके बाद है इकोनॉमिक जिसका नाम है अंडरस्टैंडिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट, उसके बाद आती है डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स सेकंड, उसके बाद है सेवन्थ पे क्षितिज जो कि हिंदी की बुक है, उसके बाद आती है हिंदी की सप्लीमेंट्री बुक कृतिका, एंड उसके बाद है स्पर्श जो कि एक सेकंड लैंग्वेज हिंदी है, उसके बाद आता है Sanchayan second language Hindi supplement है, एंड फर्स्ट फ्लाइट आती है उसके बाद जो कि इंग्लिश टेक्स्ट है, इंग्लिश की टेक्स्ट बुक है। उसके बाद आती है फुटप्रिंट जो कि इंग्लिश सप्लीमेंट्री रीडर है। उसके बाद आता है शेष मूसी सेकंड जो कि एक संस्कृत की बुक है। तो ये जो books हैं ये 10th क्लास में यूज़ होने वाली books हैं, जो कि टोटल नंबर हैं 13 books, ठीक है, जो कि इंग्लिश मीडियम के लिए है। तो हमें एक तो 10th क्लास इसलिए ज़रूरी है क्योंकि, अ, इसमें ही हमें इसके बाद इसे पास आउट करने के बाद हमें अपनी अपनी स्ट्रीम्स को चूज़ करना होता है, जो कि साइंस, मैथ है ना, साइंस में मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री ये सब, या फिर आर्ट जिसमें पॉलिटिक्स, जियोग्राफी एंड इकोनॉमिक्स ये चूज़ किया होता है, एंड उसके बाद कॉमर्स, ठीक है, जिसमें, अ, कॉमर्स के सब्जेक्ट होते हैं। तो ये सभी हमें चूज़ करने होते हैं 10th क्लास के बाद। तो ये जो है वो इंग्लिश मीडियम की books हैं। अब हम देखते हैं 10th क्लास की जो हिंदी मीडियम की books, अ, जो है, है तो वहीं, बट हम उन्हें नाम देखेंगे, उनके जो नाम है हिंदी मीडियम में क्या दिए हुए हैं, ठीक है। और जो ये सारी books जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये सारी CBSE के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ठीक है। और जो Ncert की books हैं उनके नाम बता रहा हूँ, जो कि जिस भी, अ, बोर्ड में Ncert यूज़ होती हैं उसके बारे में। तो इसमें जो सबसे पहला नाम है वो है गणित का, जो कि मैथमेटिक्स थी इंग्लिश मीडियम में, यहाँ पे है हिंदी मीडियम में गणित नाम है इसका, ठीक है। सेकंड बुक जो है वो है विज्ञान, जो कि एक साइंस की बुक है, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में जो विज्ञान थी वो थी साइंस। उसके बाद है यहाँ पर थर्ड बुक जो है वो है इतिहास, जो कि जिसका नाम है भारत और समकालीन विश्व सेकंड, ठीक है। उसके बाद फोर्थ बुक जो है वो है भूगोल की, जिसका नाम जो है वो है समकालीन भारत। एंड उसके बाद जो है फिफ्थ बुक जो है वो है अर्थशास्त्र, जिसका नाम है आर्थिक विकास की समझ। एंड उसके बाद जो सिक्स्थ बुक है वो है लोकतांत्रिक राजनीति सेकंड, जो कि एक पॉलिटिक्स की बुक है, ठीक है। ये हमारी छः बुक हो गई। उसके बाद सेवन्थ बुक जो है वो है हमारी एक हिंदी की, जो जिसका नाम है क्षितिज, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में भी ये सेम ही रहेगी क्योंकि हिंदी लैंग्वेज हिंदी में ही होगा इसलिए। एंड उसके बाद जो है हिंदी सप्लीमेंट्री जो बुक है वो है कृतिका। उसके बाद है स्पर्श, जो कि सेकंड लैंग्वेज हिंदी बुक है, ठीक है। उसके बाद है second language Hindi supplementary book जो है जिसका नाम है संचय, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश टेक्स्ट बुक जो है वो है फर्स्ट फ्लाइट, जो कि हिंदी मीडियम में और इंग्लिश मीडियम में सेम रहेगी क्योंकि ये भी इंग्लिश मीडियम का ही एक सब्जेक्ट होता है, ठीक है, जो कि इंग्लिश में होता है, इसलिए ये है फर्स्ट फ्लाइट। उसके बाद है ट्वेल्थ, जो कि है फुटप्रिंट विदाउट फीट, जो कि इंग्लिश सप्लीमेंट्री रीडर है। उसके बाद है शेष मुसी सेकंड, जो कि संस्कृत की बुक है, राइट। तो ये हमारी जो हमने बात की है, ये हमने 10th क्लास की जो books यूज़ होती हैं उसके बारे में बात की, क्योंकि हमें किसी भी क्लास को अच्छे से पढ़ने के लिए books का पता होना ज़रूरी है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ Subscribe कीजिए हमारे चैनल को। आपको रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए करके Subscribe कीजिए और नेक्स्ट वीडियो तक हमें देखते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपको किसी दूसरी क्लास के बारे में बताऊंगा और उसके syllabus के बारे में बताऊंगा और 10th क्लास के जो books बताई हैं इसी को हम एक एक बुक को लेकर हम बात करेंगे। जब तक के लिए बाय बाय।